Hello friends, welcome to taste in kitchen 24। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बिल्कुल ढाबे जैसी दाल मखनी की रेसिपी। बहुत ही आसान है बनाना, बिल्कुल ढाबे जैसा, होटल जैसा टेस्ट आपको घर पर मिलेगा। तो आप घर पर बनाएं और ख़ुद भी खाएं, सबको खिलाएं। बहुत ही टेस्टी बनती है, बहुत आसान है बनाना। आप चाहें तो इसे नान के साथ खाएं, रोटी के साथ खाएं या फिर राइस के साथ खाएं। तो मैंने आपके साथ फ्राइड राइस की रेसिपी भी शेयर की है, मैंने इसके साथ बनाई है दाल मखनी के साथ। तो आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। आपको रेसिपी पसंद आए तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। दाल मखनी बनाने के लिए मैंने आधा कप से ज़्यादा उड़द लिए थे, तो आप एक कप उड़द ले लें और एक कप का वन फोर्थ कप आप राजमा लें। तो मैंने राजमा और उड़द को भिगो दिया था तीन चार घंटे के लिए, तो मुझे जल्दी बनाना था, वरना आप ओवरनाइट सोक करके रखें इसे। तो मैंने करीब चार घंटा दाल को भिगो दिया था और फिर इसमें मैंने डेढ़ कप दाल में पाँच कप पानी डाला है। आधा चम्मच से ज़्यादा मैंने हल्दी पाउडर डाल दिया है, एक तेज़पात पत्ता और दो तीन दालचीनी के टुकड़े डाल दिए हैं। आपके पास बड़ी इलायची हो तो आप डालना चाह रहे हैं तो वो भी डाल सकते हैं आप। और आधा चम्मच मैंने इसमें नमक डाल दिया है। सात आठ कलियाँ मैंने लहसुन की छिलके डाल दिए हैं इसमें। अब इसको हम उबाल लेंगे। तो मैंने हरी मिर्च और लाल मिर्च कुछ नहीं डाला है इस वक्त, हम वो मसाले में करेंगे। तो इसमें करीब हम दस बारह सीटी लगाएंगे। इसे गलने में काफ़ी टाइम लगता है। फिर दस बारह सीटी के बाद में मैंने इसे खोल दिया था, तो टोटल मैंने इसमें बारह सीटी लगाई थी। और हम चेक कर लेंगे, अगर कच्चा होगा तो थोड़ा और बॉईल कर लेंगे। तो देखिए ये दबाने से राजमा आराम से टूट रहा है, उड़द भी टूट रहे हैं, तो ये बहुत अच्छे से गल गया है। इतना ही सॉफ्ट होना चाहिए ये। तो मैंने इसको इस तरह से इस चम्मच से मैश कर लिया है। आपके पास पोटैटो मैशर हो तो आप उससे भी मैश कर सकते हैं इसको, और इसे अच्छे से हम घोट लेंगे। आपने देखा है दाल मखनी में दाल जो होती है वो मैश की हुई होती है, थोड़ा साबुत दिखती है और थोड़ा बिल्कुल मैश होती है। अब इसके लिए हम मसाला तैयार करेंगे। तो मैंने दो टमाटर लिए हैं, हमने ज़्यादा क्वांटिटी नहीं ली है दाल की, इसलिए मैंने दो ही टमाटर लिए हैं। अगर आप ज़्यादा बनाना चाह रहे हैं तो आप टमाटर की क्वांटिटी उस हिसाब से बढ़ा दें। तो इस टमाटर की हम प्यूरी बना लेंगे और एक ऑनियन को हम काट लेंगे, प्याज को। तो ये टमाटर हमने बारीक पीस लिया है और प्याज को हमने बारीक बारीक काट लिया था। आधा चम्मच हमने तेल गरम करा है, जो सब्ज़ी वाला चम्मच होता है उससे आधा चम्मच तेल डाल दें आप। फिर तेल जब गर्म हो जाएगा तो उसमें एक चम्मच जीरा डाल दिया है, एक तेज़पात पत्ता, थोड़ा सा हींग डाल दें और फिर एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर हम इसको थोड़ा सा भून लेंगे। तो आप इस तरह से बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी बनती है दाल मखनी। फिर उसमें मैंने दो हरी मिर्ची बारीक काट कर डाल दी हैं। फिर उसे थोड़ा सा भून लेंगे। उसके बाद में हम प्याज डाल देंगे और प्याज को हम करीब तीन चार मिनट तक बिल्कुल सॉफ्ट होने तक इसको भूनेंगे हम प्याज को।
तो मीडियम टू लो फ्लेम पर ही करें सारा प्रोसेस आप मसाले भूनने का, वरना ये चिपक जाएगा पैन से। फिर उसके बाद में मैंने इसमें आधा चम्मच हल्दी डाल दी है। हल्दी हमने बॉईल करते वक्त भी डाला था, इसलिए आधा चम्मच हल्दी डाली है मैंने। एक चम्मच मैंने इसमें धनिया पाउडर डाला है और एक चम्मच भर के मैंने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला है। तो ये ज़्यादा तीखा नहीं होता है, आप चाहें तो नॉर्मल वाली लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। आधा चम्मच मैंने भुना हुआ जीरा पाउडर डाला है। फिर आधा चम्मच मैंने इसमें गरम मसाला डाला है और इसे हम लगातार मसाले को भूनते रहेंगे। तो बीच बीच में आप मसाले डालकर इसे मिक्स करते रहें और पानी नहीं हो इसमें तो एक दो चम्मच आप पानी डाल दें ताकि मसाला चिपके नहीं और अच्छे से मसाला भुन जाए, कच्चा ना रहे हल्दी या मिर्च। तो इसे हमने बहुत अच्छे से भून लिया है। उसके बाद में मैंने इसमें जो हमने टमाटर की प्यूरी तैयार की थी वो टमाटर की प्यूरी हम इसमें डाल देंगे। आप रेडीमेड प्यूरी भी यूज़ में ले सकते हैं, लेकिन मैंने घर पर ही बनाया है इसका पेस्ट। फिर वो डालकर हम इसको भून लेंगे। जब तक ऑयल सेपरेट नहीं होता तब तक इस मसाले को आप भूनें। नमक मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। अब ये पूरा ऑयल सेपरेट हो गया था ग्रेवी में, तो हमने जो राजमा और वो उड़द उबाले थे वो इसमें मिक्स कर देंगे। देखिए कितने अच्छे से ये मैश हो गया है। उड़द और राजमा दोनों अच्छे से मैश हो गया था। कुछ थोड़ा थोड़ा साबुत दिख रहा है, बाकी हमने मैश कर लिया है। फिर सेम कुकर में हम बाकी की दाल में थोड़ा सा पानी डालकर और वो इसमें डाल देंगे और इसे हम थोड़ी देर पकने देंगे। करीब तीन चार मिनट तक हम इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर पकाएंगे। तो आप चाहें तो बीच में थोड़ा सा फ्लेम हाई कर दें। नमक मुझे थोड़ा कम लगा था तो मैंने थोड़ा सा नमक और ऐड कर दिया है इसमें। और इसे इसमें करीब दो चम्मच मैंने इसमें बटर ऐड किया है। फिर मैंने फ्रेश क्रीम ले ली है, तो मैंने दो चम्मच फ्रेश क्रीम ऐड की है। आप इसकी जगह पे मलाई भी ऐड कर सकते हैं, जो दूध की मलाई होती है वो डाल दें आप। तो मैंने दो चम्मच इसमें फ्रेश क्रीम ऐड कर कर और मिक्स कर दिया है। बटर और मलाई को अच्छे से हम मिक्स कर देंगे इसमें। और देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया है अब। तो हम बाद में तड़का लगाएंगे तो वो फिर से आपको थोड़ा ग्रेवी का कलर अच्छा दिखेगा। तो अब इसमें ग्रेवी में बॉईल आने लगा है और मैंने हरा धनिया धोकर इसमें काट दिया है। आप चाहें तो एक चम्मच कस्तूरी मेथी जो होती है सूखी वो भी डाल सकते हैं आप इसमें पत्ते उसके। और इसे बॉईल आने देंगे, दो चार मिनट और पकाएंगे। अब मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है और अब इसके लिए हम तड़का तैयार कर लेंगे। तो तड़के के लिए मैंने एक तड़का पैन ले लिया है और उसमें मैंने एक चम्मच बटर डाल दिया है। तो आप बटर से तड़का लगाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगता है। फिर आधा चम्मच मैंने इसमें जीरा डाल दिया है। जीरा थोड़ा पक जाएगा तब इसमें हम आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे। और अदरक लहसुन का पेस्ट डालने के बाद में हम थोड़ा सा इसको भूनेंगे। तो करीब आधा से एक मिनट तक आप इसे लो फ्लेम पर भुने। और उसके बाद में मैंने इसमें आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला है। तो इससे कलर काफ़ी अच्छा आएगा, ग्रेवी जो हमने दाल मखनी बनाई है उसका कलर थोड़ा अच्छा हो जाएगा, क्योंकि मलाई डालने के बाद में वो लाइट हो गया एकदम कलर। तो इस तड़के को हम करीब एक मिनट तक भूनेंगे और उसके बाद में जो हमने दाल मखनी तैयार की है उसके ऊपर इसे डाल देंगे। तो देखिए कितनी क्रीमी और कितनी टेस्टी लग रही है, इतनी डिलीशियस लग रही है कि अभी इसको बस देखते ही खा जाएं, इतना स्वादिष्ट बनी थी। आप ट्राई करिएगा इस रेसिपी को। तो ये तड़का मैंने इसमें डाल दिया है और तड़का डालने के बाद में मैंने एक मिनट और इस गैस फ्लेम ऑन किया था और एक मिनट इसको लो फ्लेम पर मैंने पका लिया था। उसके बाद मैंने इसको गैस का फ्लेम बंद कर कर और इसको कवर कर कर हमने साइड में रख दिया है। तो दाल मखनी बिल्कुल बनकर तैयार हो गई है। अब इसके लिए हम फ्राइड राइस तैयार करेंगे। तो मैंने डेढ़ कप बासमती राइस लिया है, तो आप कप से नापें या ग्लास से, तो मैंने ग्लास से ले लिया है। डेढ़ ग्लास बासमती राइस लिया है। इसको करीब मैंने 20-25 मिनट तक भिगो दिया है। तो आप दो तीन बार इस बासमती राइस को धोकर और इसको आप भिगो दें तो आधा घंटे तक ही भीगा जाता है, इससे ज़्यादा नहीं भिगोना है। अगर आपके पास दूसरी वैरायटी है चावल की तो आप उस हिसाब से भिगाएं इसको। तो चावल को भीगते हुए करीब 15-20 मिनट हो गए थे, तो मैंने इसे बनाने की तैयारी कर ली है। गैस पे हमने कुकर रख लिया है। कुकर में मैंने एक चम्मच घी डाल दिया है, तो बड़े चम्मच से घी डाल दें। उसमें एक चम्मच जीरा डाल दिया है, एक चुटकी हींग डाल दी है, दो हरी मिर्ची डाल दी है मैंने। आप चाहें तो हरी मिर्ची ना डालें और लौंग डाल दें। मैंने डेढ़ ग्लास चावल लिए थे, तो दो ग्लास भर के मैंने पानी डाल दिया है, क्योंकि हमने चावल को भिगोया था तो पानी अब हम कम डालेंगे। तो और इसमें आधा चम्मच से ज़्यादा मैंने नमक डाल दिया है और इसको अब हम बॉईल आने देंगे पानी में। तो पानी में उबाल आने लगा था, तो वो जो चावल हमने भिगो के रखे थे अब वो चावल हम इसमें डाल देंगे। तो पानी सारा निकाल दिया था हमने चावलों का। अब चावल इसमें ऐड कर दिए हैं और चावल को हम मिक्स कर देंगे ताकि नमक इसमें मिक्स हो जाए अच्छे से। अब इसका लीड लगाकर हम इसको तीन विसल आने तक पकाएंगे। गैस का फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दिया था। फिर थोड़ी देर बाद मैंने चावल का कुकर खोल दिया था, उसके ऊपर थोड़ा सा मैंने हरा धनिया डाल दिया है और इसको अब हम मिक्स कर देंगे चावलों में। तो चावल इस तरह से आप बनाएंगे तो एकदम खिले खिले चावल बनकर तैयार होंगे और बहुत ही बढ़िया जीरा राइस बनकर तैयार हुआ है। तो देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, एक एक चावल बिल्कुल खिला हुआ है। पानी अगर ज़्यादा कर देते तो चावल चिपके हुए बनते, तो हमने कम पानी डाला था इसलिए चावल एकदम खिले हुए बने हैं। फिर हमने इसे सर्व कर लिया है। तो मैंने इसे दाल मखनी के साथ में जीरा राइस बनाया है। आप चाहें तो इसे नान के साथ खाएं या फिर रोटी के साथ या पूरी के साथ खाएं दाल मखनी को, बहुत ही टेस्टी लगता है दोनों चीज़ों के साथ में। बिल्कुल ढाबा जैसी दाल मखनी बनकर तैयार है, वो भी बहुत ही कम टाइम में और कम मेहनत में। तो आप बिल्कुल ढाबे जैसी दाल मखनी का मज़ा घर पर ले सकते हैं। तो एक साथ बनाएं और कई लोग मज़ा लेंगे इस खाने का। तो आप कोई गेस्ट आए तब बना कर दें, बच्चों को दें, बड़ों को दें, सबको बहुत पसंद आएगा ये।
जिस तरह से होटल या ढाबे पे सर्व करते हैं वो लोग गार्निश करके देते हैं फ्रेश क्रीम से, तो उसी तरह से मैंने भी कोशिश की है इसको वैसे ही सर्व करूँ। और इस तरह से हमने फ्रेश क्रीम से इसको डेकोरेट किया है और ऊपर से एक हरे धनिए की पत्ती लगा दी है। तो देखने में तो बहुत ही बढ़िया लग रही है और खाने में भी इसका टेस्ट एकदम लाजवाब है। आप बनाकर देखिएगा और आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी है कमेंट्स में बताइएगा ज़रूर। आप मेरे चैनल पे नए हैं, वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें।